मैं jitendra singh अपने YouTube channel singh medical classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में बताएंगे आपको polyuria. polyuria keya hai, क्या कोई बीमारी है, कोई लक्षण है, किसी बड़ी बीमारी का संकेत है। तो आ, आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि आप लोगों को पूरी जानकारी मिल पाए। तो वीडियो को स्किप ना करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो आइए चलते हैं हम वीडियो में आगे। तो हम बात कर रहे हैं polyuria. polyuria सबसे पहले जाएंगे, polyuria होता क्या है। polyuria जिसको बोलते हैं हिंदी में बहुमूत्रता या बार बार पेशाब करना या बार बार पेशाब करने जाना, इसी को बोलते हैं polyuria, बहुमूत्रता। एक्सेसिव यूरिनेशन मतलब हद से ज़्यादा पेशाब करने जाना। अगर कोई रोगी दो से ढाई लीटर से ज़्यादा पेशाब करता है, मतलब ढाई लीटर से ऊपर पेशाब करता है डेली, डे नाइट मिला के, तो समझिए उसको कोई बड़ी बीमारी का संकेत हो रहा है या कोई बड़ी बीमारी उसको ग्रसित कर रही है। मैं बात करूं तो ये खुद ही लक्षण है, ये कोई बीमारी नहीं है। तो ये जानते हैं किस किस बीमारियों का संकेत दे सकता है। तो सबसे पहले देखेंगे कि यूरिनेशन जो होता है या बार बार एक्सेसिव यूरिनेशन या बार बार पेशाब करने जाना, अधिकतर करके ये शुगर वाले मरीजों में देखने को मिलता है। सबसे पहला कारण यही है कि ये शुगर वाले पेशेंटों में या मधुमेह या डायबिटीज रोगी में ये देखने को मिलता है कि बार बार वो पेशाब करने जाते हैं। इन्हीं में पेशाब बार बार जाना होता है और बार बार प्यास लगना भी होता है। जैसे कि बार बार यूरिनेशन जाएंगे या पेशाब करने जाएंगे तो उनको जाहिर सी बात है उनके शरीर में पानी की कमी होगी, तो इससे ज़्यादा उनको प्यास लगती है। प्यास को प्यास लगना ये हिंदी अंग्रेजी में डिफ्लेसिया बोलते हैं, डिफ्लेसिया। तो उसी में होता है शुगर। सबसे पहले इसका कारण होता है sugar, diabetes type one and type two diabetes, diabetes insipidus, ये भी डायबिटीज का एक प्रकार है। प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी के दौरान भी महिलाओं में जो होता है उनको बार बार यूरिनेशन के लिए जाना पड़ता है या पेशाब डिस्चार्ज करने जाना पड़ता है या पेशाब करने जाना पड़ता है बार बार। क्यों जाना पड़ता है? क्योंकि प्रेगनेंसी जो यूटेरस होता है, बच्चेदानी होता है, जस्ट ब्लैडर या पेशाब के थैली के जस्ट नीचे होता है। जैसे ही उसमें बच्चा ग्रोथ करता है या यूटेरस बड़ा होता है, उसकी वजह से उसका प्रेशर यूरिनरी ब्लैडर पर या पेशाब की थैली में पड़ता है, जिससे कि उसका दबाव बढ़ता जाता है। उसकी वजह से महिलाओं को बार बार यूरिनेशन करने जाना पड़ता है या यूरिन डिस्चार्ज करने जाना पड़ता है। और इसके साथ साथ में आपको किडनी डिजीज या किडनी प्रॉब्लम हो रही है, कई तरह के किडनी प्रॉब्लम हो सकते हैं या किडनी फेलियर हो सकता है, या किडनी नेफ्रोसिस हो सकता है, उसकी वजह से भी ये आपको बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है। जैसा कि मैंने बताया आपको, किडनी हमारे शरीर में ब्लड को प्यूरीफायर करके या यूरिक एसिड को हमारे शरीर से बाहर निकालती है। अगर वही काम करना बंद है तो सीधे डायरेक्ट वो जो ग्लूकोज होता है या यूरिक एसिड के साथ में ग्लूकोज भी बाहर जाता है, जिससे कि बार बार पेशाब जाना पड़ता है किडनी खराब होने की वजह से। ये भी एक प्रकार का कारण हो सकता है किडनी फेलियर या किडनी डिजीज में। और उसके साथ साथ लीवर डिजीज में भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है, बार बार पेशाब जाना। हाइपर कैल्शियमिया मतलब जिसको हाइपर कैल्शियमिया मतलब जिनके ब्लड में कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा हो रही है, उसकी वजह से भी उनको बार बार यूरिनेशन के लिए जाना पड़े या बार बार यूरिन डिस्चार्ज करने जाना पड़ रहा है। इसके साथ साथ में एनजाइटी मतलब तनाव, जिनको तनाव है उनको भी यह प्रॉब्लम हो सकती है या उनको भी ये बार बार यूरिनेशन करने या पेशाब करने जाना पड़ता है। मेडिकेशन मतलब कुछ कुछ बीमारियों में जिनकी मेडिसिन चलती है उसकी वजह से भी आपको ये बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है, यूरिनेशन के लिए जाना पड़ता है, जिसमें कि डाययूरेटिक, लिथियम, एसएसआर मतलब एक एक प्रकार के कंपोजिशन है जिसमें कि ये चलता है। ये बहुत कम ही लोगों को चलता है, जिनमें कि डायबिटिक हो गया, हार्ट संबंधित और और यूरिट कई तरह की चलती हैं मेडिसिन, उसमें ये होता है। टेट्रासाइक्लिन की वजह से भी, एक टेट्रासाइक्लिन कंपोजिशन है उसकी वजह से भी आपको बार बार पेशाब करने जाना पड़ सकता है। तो हम बता दें कि ये तो किसी बड़ी बीमारी का संकेत है polyuria. अब बात करेंगे कि 50 साल से ऊपर वालों में जो प्रोस्टेट ग्लैंड होता है या प्रोस्टेट ट्यूमर होता है, उसकी वजह से उनको बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है, लेकिन उनका दो ढाई लीटर तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। उनका जो यूरेथ्रा होता है वो तो ब्लॉक होता है, उसकी वजह से उनको बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है, जो कि उनका खुल के पेशाब नहीं आता, उसकी वजह से उनको बार बार जाना पड़ता है। लेकिन वो किसी गंभीर बीमारी का नहीं, हालांकि प्रोस्टेट ट्यूमर भी या प्रोस्टेट ग्लैंड का बढ़ना भी एक गंभीर बीमारी हो जाती है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा एक गंभीर बीमारी है किडनी फेलियर, लीवर डिजीज या डायबिटीज ये हो गए इसके कारण। तो हम बात करते हैं इसके लक्षण की। इसमें तो खास करके खुद ही लक्षण है, तो ये इसके लक्षण कोई नहीं है, लेकिन उसकी हिस्ट्री जाननी चाहिए, कब से है, किस कारण से है, उसका डायग्नोस क्या है, उसका ट्रीटमेंट क्या है। तो सबसे पहले जानेंगे उसकी हिस्ट्री, हिस्ट्री क्या है, मतलब वो कब से ऐसा फील कर रहा है, कि कितने दिनों से फील कर रहा है, कि कितनी बार जा रहा है वह यूरिनेशन के लिए। कहीं ऐसा तो नहीं है कि उसके बार बार पेशाब करने से जाने से उसके शरीर में पानी का कमी हो रहा है या फ्लूइड कम हो रहा है, जिसकी वजह से वो डिहाइड्रेशन मतलब शरीर में पानी की कमी हो जा रही है। वह आप आफ्टर नाइट नाइट मतलब वो रात में सो नहीं सकता उसकी यूरिनेशन की वजह से, मतलब बार बार उसको यूरिनेशन के लिए जाना पड़ता है।
तो ये हो गया तो polyuria. अब हम बात करें इसके ट्रीटमेंट की, क्या ट्रीटमेंट होता है, कैसे डायग्नोस्ट किया जाता है। सबसे पहले आप जाएंगे डॉक्टर के पास तो वो तो पहले आपको कुछ एक दो दिन मेडिसिन देगा। मेडिसिन देने के बाद भी अगर आपको रिलीफ नहीं आता है तो आपको कुछ उसमें ब्लड टेस्ट कराएगा। ब्लड टेस्ट के साथ साथ में आपको कुछ यूरिन जांच कराएगा, कुछ और तरह की जांचें कराया जाएगा, जिससे कि आपकी बीमारी का पता लगाया जा सके और उसका ट्रीटमेंट किया जा सके। खास करके उसमें डायबिटीज़, मैंने जैसा कि बताया आप लोगों को, सबसे पहले प्रथम लक्षण डायबिटीज़ का ही हो सकता है कि डायबिटीज़ में ही ऐसा बार बार पेशाब लगना या बार बार प्यास लगना, ये दोनों लक्षण इसी में होते हैं। जैसा कि मैं बता दूं, बार बार पेशाब करने जाने से हमारे शरीर में फ्लूइड की कमी होती है या पानी की कमी होती है, जिससे कि हमें बार बार प्यास लगता है, वो होंठ सूखे सूखे रहते हैं, हमें बार बार प्यास लगती है, तो भी ये शुगर का ही लक्षण होता है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।